Hello everyone, welcome back to Sunidhi Economics classes, I am Sunidhi Arya and I teach economics on this channel फिलाल हमने econometrics को शुरू किया हुआ है और econometrics के अंदर हम अभी तक OLS estimators, dummy variable trap, multi-collinearity इन सब को पढ़ चुके हैं आज की इस वीडियो में हम OLS estimators की कुछ properties को पढ़ेंगे और यह जानने की कोशिश करेंगे कि जो OLS estimators होते हैं उसके अंदर Goss Markov theorem क्या होती है और वो किस तरीके से blue properties से related होती है देखिए जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया इस तरीके से हम alpha plus beta 1x plus mui यह एक model होता है ठीक है This is a model, econometrics करेके model होता है इसमें हमें जो beta 1 है और जो alpha है यह parameters होते है यह parameters जो होते हम इनको estimate करते है जब भी मैंने आपको econometrics का model बताया होगा तो उसमें एक hat लगा हुआ होता है alpha hat plus beta hat x plus mui यह जो hat लगा हुआ होता है इस hat का मतलब यह होता है कि यह actual values नहीं है यह estimated value है अब actual और estimated value का क्या concept होता है जब भी हम कुछी भी तरीके की research को करते है तो फिर हमारे पास में पूरा population होता है population से मतलब वो सारी unit जो हमें एक study में include करनी है everything we want to include in the study is population हम population से क्या करते है population को पूरे की पूरे को study करना बहुत मुश्किल होता है बहुत difficult होता है बहुत जादा time consuming होता है बहुत जादा money लगता है उसमें तो हम क्या करते है population से sample निकालते है sampling method के थुरू और जो भी हम sample को निकालते है फिर हम उस sample को study करते है actual value कौन से value होती है अगर हम population पे study करें लेकिर actual में हम study किस पे करते है हम study करते है sample पे ठीक है इसलिए हम क्या करते है estimated values ठीक है yi hat is equal to alpha hat plus beta 1 hat x plus mu i अब हमीं क्या है हमें पता है alpha और beta 1 जो है हमारे parameters है और मैं पहले भी बता चुके हूँ कि alpha और beta 1 को निकालने के लिए क्या-क्या formulas हमारे लिए दिये गए है और किस तरीके से हम formulas को लगाते हैं अब हमें यह कहा गया है कि अगर OLS estimates है यानि कि OLS के true अगर हम alpha और beta की value निकाले तो वा blue होते हैं B L U E इसका क्या मतलब होता है इसको गोर्स मार्कम जो एकॉनोमिस्ट हैं उन्होंने अपनी theorem के explain करने की कोशिश की थी कि जो OLS estimators होते हैं वो blue होते हैं अब blue होता है क्या है best B for best L for linear U for unbiased E for estimator ठीक है तो क्या होते हैं यह best linear unbiased estimator गोर्स मार्कम की जो theorem थी और होने अपने theorem के अंदर कहा था कि कर हम OLS के assumptions को satisfy करते हैं तो जो हमारा OLS estimators होंगे वो बहुत जादा efficient होंगे linear होंगे और unbiased होंगे देखिए linearity तो मैं आपको बता चुकि हूँ कि parameter में linearity होती है यानि कि यह जो alpha है और जो beta है इनके कोई भी power नहीं होती है यह हमेशन बिना power के रहेंगे देखिए इससे पहले जब मैंने आपको statistical influence बताया था तो मैंने उसमें आपको unbiasedness के properties को explain किया था और उसमें बताया था कि unbiased होता क्या है और हम इस चीज को proof कैसे कर सकते है unbiasedness का अगर आप इस concept को detail में पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरी उस video को देख सकते हैं जिसका link आपको description box में मिल जाएगा मैं यहाँ पर short में आपको बता देती हूँ कि unbiasedness क्या होता है जैसे कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताये कि हम population में से sample को निकालते हैं तो जो हमारा sample का एक distribution निकल के आता है अगर sampling distribution का mean जो है वो population mean के equal आजाता है तो हम उसको क्या बोलते है unbiasedness e x bar is equal to mu ठीक है अगर हम population के mean को mu से denote करें और sample के mean को x bar से denote करें या फिर जो sampling का distribution इसको x bar से denote करें तो इसका जो expected mean है या फिर इसका जो average है वो population के equal आना चाहिए e x bar must be equal to mu तो यह unbiased है अगर यह mu के equal नहीं है तो यह क्या होगा यह biasedness आएगी और biasedness दो तरीके की होती है positive biasedness और negative biasedness यह मैंने आपको बहुत short में explain किया है क्योंकि आज की वीडियो का topic unbiasedness नहीं है हमें linear estimate आप हमें आज की इस वीडियो में हमें ordinary जो least square है OLS है उसमें unbiasedness को prove करना है detail में आपको यह concept पढ़ना है तो आप उस वीडियो में जाके पढ़ सकते हैं पॉनो मेट्रिक्स का model था उसमें हमें beta को हम सबसे पहले prove करेंगे अगर beta ऑनबाइस हो जाएगा तो alpha भी ऑनबाइस हो जाएगा इस तरीके से यह हैं अब हम क्या करेंगे इसमें हम इसको deviation की form में निकालेंगे क्योंकि हमें unbiasedness prove करना हैं तो हम हरे चीज को क्या करेंगे deviation के form में निकालेंगे deviation के form में हम किस तरीके से निकाल सकते है क्योंकि हमें सारे data set को अपने अंदर count करना है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले सबका summation करेंगे ठीक है by doing summation सबसे पहले हम क्या करेंगे summation अब हम summation yi करेंगे ठीक है alpha को करेंगे तो क्या आजाएगा n alpha plus beta 1 भाहर आजाएगा summation यह parameter है इसलिए भाहर आजाएगा summation x i plus summation mu i यह मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ इतना मैं पहले करा चुकी हूँ अब हम क्या करेंगे इस पूरी equation को n से divide कर देंगे ठीक है जब आप इसको n से divide करेंगे divide by n तो यह क्या हो गया summation y i divide by n is equal to यहाँ पर capital n लिखतेते हैं ताकि confusion ना हो n alpha upon n plus beta 1 summation x i upon n plus summation mu i upon n ठीक है इस पर तो कोई impact पड़ेगा ही नहीं ठीक है जब हमने इसको divide किया तो देखें किसका formula बन रहा है यह formula बन रहा है y bar यानि कि average mean of y total population को हम divide कर रहे number of population से y bar का formula बन गया n से n cancel हो गया तो यह गया alpha plus beta 1 जिस तरीके से y bar का formula बन रहा है या फिर average mean of y का formula बन रहा है यह हमारा average mean of x का formula बन रहा है तो हम यह पर क्या लिख देंगे b1 x bar और यह क्या हो जाएगा हमारा यह वाली जो term में यह हमारी 0 हो जाएगी और यह 0 क्यों होगी क्योंकि जब हमने assumptions मानी थी ONS की तो हमने उसमें assume किया था कि जो sum होगा error term का वो हमेशा क्या होगा 0 होगा तो इसे consider करने की ज़रूरत नहीं है अब हमारे पास दो equation बन के आई है पहली equation यह है और दूसरी equation हमारे पास यह है अब हम क्या करेंगे first equation में से second equation को subtract करेंगे ठीक है जो कि मैं यहाँ पे करती हूँ subtracting subtracting equation 1 from 2 ठीक है yi minus y bar is equal to देखें यहाँ पे भी alpha है और यहाँ पर भी alpha है alpha से alpha क्या हो जाएगा कट जाएगा beta 1 xi bar minus x bar plus mu bar का as it is mu i क्या होगा यह as it is रहेगा देखें यह क्या है यह deviation है ना मैंने बताया था कि हम सारी equation को deviation की form में convert करेंगे यह क्या है जितने भी number हमने लिए है उन सारे numbers में से उनको average mean में से हटाएंगे यह क्या है main deviation main deviation क्या होते है हमारे पास y की जितनी भी values होती है हम उनका arithmetic mean निकालते है और फिर हर एक value को deviate करते है तो अब हम इसको क्या कर सकते है capital से denote कर सकते है y अब हम क्या कर सकते है इसको small y से denote कर सकते है क्योंकि यह deviation है small y क्या है deviation yi is equal to beta 1 xi plus mu i ठीक है अगर इस equation को हम deviation की form में लिखना चाहें तो हम उसको इस तरीके से भी लिख सकते है beta 1 xi plus mu i I hope आपको इतना clear हो गया होगा इस equation को जब हम unpiastness prove करेंगे तो use करेंगे इसलिए मैंने इसकी derivation कराई है वैसे मैं इसकी derivation पहले coefficient of determination में भी करा चुकी हूँ लेकिन मैंने इसको करा दिया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि यह value कहां से निकल कर आई है generally books में generally books जो होती है उनमें given नहीं होता है कि किस तरीके से यह value आई है इसलिए मैंने इसका derivation कराया है अब हम फटा-फट से quickly jump करेंगे कि unbiasedness को prove कैसे किया जाए i is equal to alpha plus beta 1 xi plus mu i यह हमारी OLS estimators की दी गई equation थी जिसके अंदर दो parameter नहीं alpha plus beta 1 इसको हमने deviation form में निकाला तो जो हमारे beta को formula होता था beta 1 का हमारे क्या formula होता था summation xy minus n summation xy अगर हम उसको deviation की form में लिखना चाहे तो इस तरीके से लिख सकते है xi yi upon summation xi square इसका एक मैने अलग video बनाया हुआ है virus estimator को कैसे drive करते हैं उसका एक अलग separate video बना हुआ है आप जाके channel पर देख सकते हैं तो यह हमारे beta 1 के value निकल के आ गई है अब हम क्या करेंगे beta 1 is equal to summation xi yi की क्या value है beta 1 xi plus mui upon summation xi square कुछ नहीं किया है हमने केवल यहाँ पर yi की इस value को substitute कर दिया है अब हम क्या करेंगे यह जो एक term है इसकी अंदर multiply कर देंगे देखे जब हम इसकी multiply करेंगे तो beta 1 parameter है beta 1 तो बहार आ जाएगा अंदर क्या बचेगा summation xi का square 2 है plus summation mui xi upon summation xi का square इतने में तो किसी को कोई doubt नहीं होगा simple अंदर multiply किया है उसके बाद में beta 1 is equal to हम अलग अलग लख लेंगे हम अलग अलग लख लिख लेंगे अलग लग किस तरीके से लिखेंगे beta 1 summation xi square upon summation xi का square यह जो है denominator में यह इसके नीचे भी है और इसके नीचे भी है इसमें तो कोई confusion नहीं होना चाहिए प्लस summation mu i x i upon summation xi का square इतना आपको समझ में आ गया होगा अब देखिए x i square से x i square कट जाएगा इतने में कोई confusion नहीं होना चाहिए जब हमने x i square से x i square को काट दिया है तो हमारे क्या निकल किया है बीटा 1 is equal to बीटा 1 प्लस यह जो बीटा 1 है यह estimate है न मैंने आपको बताया था कि हम estimate को लेके चलेंगे तो बीटा 1 क्या है? estimate प्लस यहाँ पर क्या है summation of ui यह term क्या हो जाएगी हमारी यह term हो जाएगी 0 0 क्यों होगी? क्योंकि इसमें error term का summation है और मैंने आपको बताया कि जहाँ कहीं भी error term का summation होगा वहाँ पर 0 हो जाएगा तो इस term को तो हम considering नहीं करेंगे तो हमारा क्या बीटा 1 hat is equal to बीटा 1 अब हम इसका expectation करेंगे तो बीटा 1 hat is equal to बीटा 1 ठीक है? expected value क्या आएगी? बीटा 1 देखें जो sample था यह sample मेंसे था न estimated value मैंने बताया था estimated value sample से निकालते हैं और यह क्या है? बीटा 1 यह population का sample mean अगर population mean के equal हो जाता है तो इसका मतलब क्या है? कि वो parameter unbiased है क्योंकि इसमें sample और population के mean equal हो गए हैं तो यह हमारा unbiased prove हो जाता है इससे next वाली वीडियो में हम पढ़ेंगे कि यह minimum variance कैसे है यानि कि यह सबसे जादा efficient estimator कैसे है I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो please like it, share it with your friends and subscribe to the channel subscribe करने के बाद notification bell को जरूर own करें ताकि जैसे ही मैं next वीडियो को upload करूँ वह जल से जल आप तक पहुँछे until next time, thank you so much